दोस्तों आज अपन देखेंगे सामान्य विज्ञान के टॉपिक भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन से बनने वाले सभी importantquestion के बारे में। दोस्तों इसमें मैंने थोड़ी सी थ्योरी भी ऐड की है जो कि आपके परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप उनको कहीं पर इसकी वीडियो को रोककर लिख लें। देखते हैं अपन। दोस्तों जो भौतिक परिवर्तन है वो क्या होता है इसको अपन समझते हैं। पदार्थों में होने वाला वह परिवर्तन जिसमें उसकी भौतिक अवस्था में परिवर्तन होता है किंतु पदार्थों के रासायनिक संगठन एवं रासायनिक गुणों में कोई परिवर्तन नहीं होता है, उसे भौतिक परिवर्तन कहते हैं। उदाहरण से समझना, जैसे सोने सोने का पिघलना। दोस्तों अपन इसमें क्या भौतिक अवस्था में परिवर्तन होता है, उसकी रासायनिक अवस्था में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। यानी कि अपन जब सोने को पिघलाते हैं तो वो पिघलकर द्रव में बदल जाता है, लेकिन वापस उसको ठंडा करते हैं तो वापस सोने में बदल जाता है। इसलिए ये उसकी भौतिक अवस्था में परिवर्तन हुआ है, उसमें रासायनिक अवस्था में उसमें कोई रसायन रासायनिक कोई भी उसमें परिवर्तन नहीं हुआ है। उसी प्रकार से कांच का टूटना, कांच टूटकर जो उसका टुकड़ा बनता है वो भी एक कांच ही होता है, उसमें और कोई परिवर्तन नहीं होता है। जब अपन कांच को तोड़ते हैं उससे जो टुकड़े बनेंगे वो भी अपने कांच ही रहेंगे ना। शक्कर का पानी में घुलना, यानी कि जो शक्कर होती है वो पानी में घुल जाती है, लेकिन अब जब उसको अधिक हीट पर लंबे टाइम तक गर्म करते हैं, उबालते हैं, तो पानी जो होता है वो भाप बन के उड़ जाता है और वापस अपने पास शक्कर प्राप्त हो जाती है सॉलिड फॉर्म में। उसके बाद आता है चुम लोहे का चुंबक में बदलना। संग और चुम जब लोहे से चुंबक बदलती है तो वो चुम वापस लोहे में बदल सकता है ना, उसमें ज़्यादा अपने रासायनिक परिवर्तन नहीं हुआ है। और संघनन, आसवन और ऊर्ध्वपातन, इनको आप इस स्लाइड में समझो। जब बर्फ से द्रव बदलता है, बर्फ से द्रव में बदलता है तो उसे बोलते हैं गलन, और जब द्रव गैस में बदलती है तो उसे बोलते हैं वाष्पन। उसी प्रकार से इससे उल्टा जो होता है, जब द्रव को बर्फ में बदला जाता है तो उसको बोलते हैं हिमन, और जब गैस को द्रव में बदला जाता है तो उसको बोलते हैं संघनन, और जब बर्फ को सीधा ही गैस में बदल दिया जाता है तो उसको बोलते हैं ऊर्ध्वपातन, और जब गैस को बर्फ में बदल दिया जाता है तो उसको बोलते हैं निक्षेपण। इन सभी टर्मों को आप अच्छे से ध्यान रखें। जो ये सभी है टर्में हैं वो भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है, क्योंकि जब भी बर्फ से द्रव बनता है तो उसको अपन वापस द्रव को बर्फ में बदल सकते हैं। यानी कि जब कोई भी एक फॉर्म दूसरे फॉर्म में बदल जाती है और उसको वापस पुराने फॉर्म में बदला जा सकता है तो उसको क्या बोलेंगे अपन, भौतिक परिवर्तन। नेक्स्ट देखते हैं भौतिक परिवर्तन के गुण क्या होते हैं। तो भौतिक परिवर्तन में पदार्थ के भौतिक गुणों जैसे आयतन, अवस्था, ताप, घनत्व, रंग आदि में परिवर्तन होता है।
पदार्थ के रासायनिक संगठन तथा रासायनिक गुणों में कोई परिवर्तन नहीं होता। यानी कि जो भौतिक परिवर्तन होता है इसमें पदार्थ के रासायनिक संगठन और रासायनिक गुणों में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता। यह परिवर्तन उत्क्रमणीय होता है। यह परिवर्तन उत्क्रमणीय होता है, यानी कि ये अपने जब इसको वापस पुराने फॉर्म में बदलना चाहो तो बदल सकते हैं। जैसे अपन ने किसी भी द्रव को ठोस में बदला, जब अपन किसी भी द्रव को ठोस में बदलते हैं, यानी कि अपन ने पानी लिया है उसको अपन बर्फ में बदल रहे हैं, तो अपन बर्फ को वापस पानी में बदल सकते हैं। इसको बोलते हैं उत्क्रमणीय होना, है ना। उत्क्रमणीय यानी कि वापस उसको पुरानी फॉर्म में बदला जा सकता है। यानी कि अपन सोने को पिघालते हैं, पिघलाकर द्रव में बदल देते हैं, लेकिन वापस उसको ठंडा कर कर ठोस में बदला जा सकता है। यह परिवर्तन अस्थायी होता है, यानी कि यह परिवर्तन स्थायी नहीं होता, अस्थायी होता है। यानी कि अपन बर, कोई भी बर्फ होती है उसको वापस पानी पानी में बदल सकते हैं और पानी को वापस बर्फ में बदल सकते हैं। ये स्थायी परिवर्तन नहीं होता है। नेक्स्ट आता है रासायनिक परिवर्तन। इसको भी आप ढंग से समझना। पौधों में होने वाला वह परिवर्तन जिसमें नया पदार्थ प्राप्त होता है, यानी कि पौधे में ऐसा परिवर्तन होना जिससे उससे नया पदार्थ प्राप्त होता है जो रासायनिक संगठन तथा रासायनिक गुणों में मूल पदार्थ से पूर्ण भिन्न होता है, इसे रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। यानी कि आप उदाहरण से समझना, जैसे कि कोयले का जलना। दोस्तों जब कोयला जलता है तो उसकी राख बन जाती है, उससे अपन वापस कोयला नहीं बना सकते। वो उसकी उसके रासायनिक चेंज हो, हो गया, उसमें उसमें जो केमिकल जो चीज़ें थी वो पूरी चेंज हो गई, यानी कि कोयले से राख में बदल जाता है, उसको वापस कोयला नहीं बनाया जा सकता। वैसे ही लोहे पर जंग लगना, दूध का दही में बनना, जो दूध होता है वो दही बनने के बाद उसको वापस दूध नहीं बना जा बनाया जा सकता, उसके रासायनिक परिवर्तन उसमें रासायनिक परिवर्तन हो चुके हैं। उसमें जो बैक्टीरिया थे उन्होंने उसकी प्रोटीन को क्या बना दिया है, अम्ल बना दिया है ना, तो उसमें पूरा रासायनिक परिवर्तन हो चुके हैं, उसको वापस दूध नहीं बनाया जा सकता। अवक्षेपण, दहन, किण्वन, ये सभी रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण हैं। दोस्तों आपको बहुत अच्छे से समझना है, क्योंकि यहाँ से आपको बिल्कुल आसान आसान एक या दो दो क्वेश्चन दो क्वेश्चन आपको परीक्षा में देखने को जरूर मिलेंगे। रासायनिक परिवर्तन के गुण। रासायनिक परिवर्तन से जो नए पदार्थ बनते हैं वे मूल पदार्थ से रासायनिक गुणों तथा संगठन में भिन्न होते हैं। यह परिवर्तन उत अनुत्क्रमणीय होता है, यानी कि जब नई नए नया पदार्थ बन जाता है तो उसको वापस पुराने पदार्थ में नहीं बदला जा सकता, यह अनुत्क्रमणीय होता है। यह परिवर्तन स्थायी होता है, यानी कि अपन ने कोयले को जलाया और उसकी राख बन गई तो वो राख स्थायी है, उससे वापस कोयला नहीं बनाया जा सकता। इस परिवर्तन में पदार्थ के भौतिक व रासायनिक गुण बदल जाते हैं, यानी कि इस परिवर्तन में पदार्थ का जो भौतिक और रासायनिक गुण बदल जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक भौतिक परिवर्तन है? प्रकाश संश्लेषण, कोयले का जलना, बर्फ का पिघलना या भोजन का पाचन। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन, बर्फ का पिघलना।
क्योंकि भौतिक परिवर्तन में अपन ने देखा था उसको पिघलने के बाद जैसे बर्फ पिघलती है तो द्रव में बदल जाती है, लेकिन द्रव को वापस बर्फ में बदला जा सकता है, इसलिए ये भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है। प्रकाश संश्लेषण में जब प्रकाश से भोजन बन जाता है तो उससे वापस अपन वो प्रकाश नहीं बना सकते। वैसे ही कोयले से जब राख बन जाती है तो उसे अपन वापस कोयला नहीं बना सकते, और जब भोजन का पाचन हो जाता है तो उससे वापस अपन भोजन नहीं बना सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मोमबत्ती के जलने की प्रक्रम में शामिल है केवल भौतिक अभिक्रियाएं, केवल रासायनिक अभिक्रियाएं, भौतिक और रासायनिक दोनों अभिक्रियाएं, या केवल रासायनिक अभिक्रियाएं। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन, भौतिक और रासायनिक दोनों अभिक्रियाएं। दोस्तों इसको अच्छे से समझना, अपने जो मोमबत्ती होती है उसमें एक तो होती है बाहर की तरफ मोम और एक होता है अंदर की तरफ एक धागा। जब अपन मोमबत्ती को जलाते हैं तो जो मोम जो पिघलती है साइडों में, वो मोम पिघलना तो हो गया भौतिक परिवर्तन, क्योंकि मोम से अपन वापस मोम बना सकते हैं। जब वो पिघल के द्रव बन जाती है तो उसको वापस ठंडा करके अपन उसको वापस मोम बन जाती है वो। लेकिन जो अंदर धागा लगा हुआ है वो धागा एक बार जलने के बाद उसकी राख वो खत्म हो जाता है, तो वो है एक रासायनिक परिवर्तन। आपको समझ में आ गया होगा कि जो अपन मोमबत्ती को जलाते हैं उसमें दोनों ही प्रक्रम होते हैं, यानी कि जब मोमबत्ती जलती है तो साइडों की मोम भी पिघलती है, जब वो मोम पिघलती है तो उसको तो बोलते हैं भौतिक परिवर्तन, लेकिन अंदर जो धागा लगा हुआ है वो जब जलता है तो उस वो बिल्कुल नष्ट हो जाता है, यानी कि राख बन जाती है या फिर धुआं बन के उड़ जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं, रासायनिक परिवर्तन। आपको समझ में आ गया होगा ना कि अगर आपसे पूछ ले कि मोमबत्ती का पिघलना किसका उदाहरण है तो भौतिक परिवर्तन का, और अपन ये पूछ रहा है मोमबत्ती का जलने के प्रक्रम में शामिल है, यानी कि मोमबत्ती की जलने की पूरी प्रक्रिया होती है उसमें कौन कौन सा परिवर्तन होता है, तो भौतिक और रासायनिक दोनों परिवर्तन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन नहीं है? कोयले का जलना, जल का वाष्पन, दूध का जमना या फल का पकना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन, जल का वाष्पन। दोस्तों क्वेश्चन ये पूछ रहा है आपको कि निम्न में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है, यानी कि इनमें से कौन सा एक भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है, ये पूछना चाह रहा है। तो जल का वाष्पन, यानी कि जब जल वाष्प बन जाता है तो उसको वापस ठंडा करके जल में बदल सकते हैं, इसलिए ये एक भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है। बाकी जो तीनों है ये रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण है। जैसे कोयला है उसका दहन हो जाएगा तो वो वापस कोयला नहीं बन सकता, तो ये रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। उसके बाद दूध का जमना, दूध जमने के बाद दही बन जाता है, उसको वापस दूध में नहीं बदल सकते। फल का पकना, जब एक बार फल पक जाता है तो उसको वापस कच्चे फल में नहीं बदल सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है?
लोहे का चुंबक बनना, बर्फ का पिघलना, मोम का जलना, बर्फ का पिघलना या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन, मोमबत्ती का जलना। दोस्तों जब मोमबत्ती जलती है तो उसमें अंदर एक जो धागा लगा हुआ होता है वो जलता है, तो उसको बोलते हैं रासायनिक परिवर्तन, है ना। अब ये मोमबत्ती का जलना इनमें से कौन सा किसका उदाहरण है? तो रासायनिक परिवर्तन का। वो पहले क्वेश्चन था वो पूरी प्रोसेस का पूछा हुआ था दोस्तों, आप कंफ्यूज मत होना। प्रक्रम उसने पूछा था कि भाई इनमें से कौन सा रासायनिक मोमबत्ती का जलना का प्रक्रम उसमें शामिल है, यानी कि उसमें अपन पूरी जो प्रक्रिया होती है मोमबत्ती के जलने में उसमें दोनों, इसलिए अपन ने भौतिक और रासायनिक परिवर्तन दोनों पर टिक किया था। और ये पूछ रहा है ओनली मोमबत्ती का जलना, तो ये एक रासायनिक परिवर्तन है। और अगर आपसे पूछ ले कि मोमबत्ती का पिघलना किसका है तो वो भौतिक परिवर्तन में आएगा ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसकी उपस्थिति के कारण चूने का पानी वायु में रखने पर दूधिया हो जाता है? Carbon dioxide carbon dioxide, nitrogen, oxygen या सल्फर डाइऑक्साइड। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? एक number option carbon dioxide. Next question देखते हैं, ऑक्सीकरण अभिक्रिया में ऑक्सीजन या विद्युत ऋणात्मक तत्व के अनुपात में कमी होती है, वृद्धि होती है, न कमी न वृद्धि होती है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन, वृद्धि होती है, है ना। अपने ऑक्सीकरण होगा तो उसमें ऑक्सीजन की अनुपात में वृद्धि होती है उसमें ना, और वो विद्युत ऋणात्मक तत्व होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लोहे पर जंग लगना किसका उदाहरण है? ऑक्सीकरण का, अपचयन का, बहुलीकरण का या जस्तीकरण का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन, ऑक्सीकरण का। ऑक्सीकरण होने की वजह से अपना जो लोहा होता है उस पर जंग लग जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सातवां, उत्प्रेरक ऐसा पदार्थ है जो रासायनिक अभिक्रिया के वेग को बढ़ाता है, घटाता है, परिवर्तन परिवर्तित करता है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन, बढ़ाता है। जो उत्प्रेरक होते हैं वो अपनी कोई भी रासायनिक अभिक्रिया है उसको तेज कर देते हैं, बढ़ा देते हैं ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पदार्थ बिना ज्वाला के जलता है? मोमबत्ती, केरोसिन, कोयला या मीथेन गैस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन, कोयला, ये बिना ज्वाला के जलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सीकरण में होता है इलेक्ट्रॉन का त्याग, इलेक्ट्रॉन का ग्रहण, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन, इलेक्ट्रॉन का त्याग। ऑक्सीकरण में क्या होता है? इलेक्ट्रॉनों का त्याग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्प्रेरक विष होता है क्रिया निरोधक, स्व उत्प्रेरक, समांगी उत्प्रेरक या विषमांगी उत्प्रेरक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन, क्रिया निरोधक।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि किसी क्रिया में कोई उत्पाद उत्प्रेरक का कार्य करता है तो उसे कहते हैं समांग उत्प्रेरक, विषमांग उत्प्रेरक, स्व उत्प्रेरक या प्रेरित उत्प्रेरक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन स्व उत्प्रेरक। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनको अच्छे से ध्यान रखें। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। और अगर आपने हमारी पहले की वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, क्योंकि हम सभी नए सिलेबस के according topic wise question solve कर रहे हैं। आपके ऐसे कैसे इन क्वेश्चनों को पेपर में आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धनात्मक उत्प्रेरक वे हैं जो अभिक्रिया के वेग को कम करते हैं, अभिक्रिया के वेग को बढ़ाते हैं, अभिक्रिया के वेग को अपरिवर्तित रखते हैं या प्रेरित उत्प्रेरक की भांति व्यवहार करते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन, अभिक्रिया के वेग को बढ़ाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऋणात्मक उत्प्रेरक वह होते हैं जो, दोस्तों ऋणात्मक उत्प्रेरक वे होते हैं जो अभिक्रिया के वेग को कम करते हैं, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन, अभिक्रिया के वेग को कम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब अभिकारक और उत्प्रेरक दोनों ही भौतिक अवस्था दोनों की भौतिक अवस्था समान होती है तो उत्प्रेरक कहलाता है। विषमांग उत्प्रेरक, समांग उत्प्रेरक, उत्प्रेरित उत्विष, उत, उत्प्रेरित उत्प्रेरक विष या प्रेरित उत्प्रेरक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन, विषमांग उत्प्रेरक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को कहा जाता है? किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को कहा जाता है ऑक्सीकारक, अवकारक, अभिकारक या प्रतिफल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन, अभिकारक। Thank you दोस्तों, ये थे आज के अपने बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thank you दोस्तों।